अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं? आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर मोहम्मद आतिफ अता। अच्छा बच्चों, आज आ, इस दफ़ा मैंने ये सोचा है कि थोड़ा सा आपके लिए एक आसानी कर दी जाए कि एक पीएमसी का एक अच्छा सिलेबस तैयार कर लिया जाए। तो मैं तमाम के तमाम टॉपिक एक सीक्वेंशियल उसमें पढ़ रहे हैं हम लोग। तो आज का जो हमारा टॉपिक है डिस्कशन का आ, वो है chapter number five variety of life से। तो आज हम पढ़ेंगे बेसिकली VIRUS के हवाले से कि VIRUS है क्या और उसका स्ट्रक्चर किस तरह का होता है। तो आइए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम इस वर्ड को देखते हैं कि ये जो वर्ड है VIRUS, इसका मतलब क्या है। असल में आज से सौ डेढ़ सौ साल पहले एक कॉन्सेप्ट था कि जी ये जो एक गंदी हवा आती है, एक एक पॉइजन जनरेट होता है, ये पॉइजन बेसिकली लोगों को बीमार करता है। तो जो फर्स्ट वायरल डिजीज़ थी, उस वायरल डिजीज़, इन्हें ये तो नहीं पता था कि ये VIRUS है, तो इन्होंने कॉन्सेप्ट बनाया इट्स अ पॉइजन। तो ये वर्ड बना किससे? वायोस से, और वायोस का मतलब क्या होता है? पॉइजन। तो ये एक इनका कॉन्सेप्ट था कि जी ये एक बेसिकली पॉइजन है। मेरी बात समझ रहे हैं आप? और इन नाइनटीन सेंचुरी एटीन नाइन्टी टू में एक रशियन वायरोलॉजिस्ट थे, बल्कि यूं कहें एक रशियन साइंटिस्ट थे, जिनका नाम था एवेनिस्की, दैट इज आइवेनोस्काई, एवेनिस्की। तो ये रशियन बेसिकली साइंटिस्ट थे और उन्होंने फर्स्ट टाइम देखा कि जी जो टोबैको लीव्स हैं वो लीव्स मोल्टेड होते जा रहे हैं, बेंड होते जा रहे हैं और उसके ऊपर स्पॉट्स पड़ना शुरू हो गए। तो इन्होंने जो फर्स्ट VIRUS फर्स्ट टाइम जिसे इन्होंने पॉइजन का नाम दिया, वो VIRUS था जिसे कहते हैं T M V, that is tobacco mosaic virus. अच्छा, अब इस टोबैको मोज़ेक VIRUS जो फर्स्ट टाइम देखा गया, जो बल्कि यूं कहें फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व किया गया कि ऐसा कोई पॉइजन है जो ये नुकसान पहुंचा सकता है। अच्छा, इन तमाम बातों के बाद अगर आप इस पे गौर करें तो फिर नाइनटीन थर्टी फाइव में, नाइनटीन थर्टी फाइव में एक साइंटिस्ट थे जिसका नाम है डब्ल्यू एम स्टैनले।
इस साइंटिस्ट ने first time tobacco mosaic virus को फ्रीज करके, क्रिस्टलाइज करके, क्रिस्टलाइज करने के बाद उसको पहली दफ़ा ऑन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप VIRUS को देखा, और वो वही VIRUS था जो आज से ठीक यानी 1935 से पहले 1892 में इवानोव्स्की ने फर्स्ट टाइम ऑब्जर्व किया था। तो फर्स्ट टाइम जो देखा था वो डब्ल्यू एम, अच्छा सवाल ये है डब्ल्यू एम स्टैनले ने कैसे देख लिया? 1935 में फर्स्ट टाइम एक इन्वेंशन हुई थी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की। तो जो फर्स्ट इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप थी that was invented by this Stanley, इसने फर्स्ट टाइम वो इन्वेंशन दी थी। तो उस इन्वेंशन की वजह से ये फर्स्ट टाइम VIRUS देखा गया। अच्छा, इसकी हम PROPERTIES पढ़ते हैं, इसकी कुछ बेसिक PROPERTIES हैं वो डिस्कस करते हैं। वो बेसिक PROPERTIES क्या हैं? ये दुनिया का सबसे पेक्यूलर VIRUS है। अगर आप याद करें, मैंने आप लोगों को एक क्लासिफिकेशन समझाई थी, अगर आप थोड़ा सा रिकॉल करें, जो फर्स्ट क्लासिफिकेशन थी वो थी टू किंगडम क्लासिफिकेशन। फिर 1969 में रॉबर्ट विटेकर ने एक फाइव किंगडम क्लासिफिकेशन दी। फिर उसको मॉडिफाइड किया था 1985 में मर्ग्यूलिस और शेवर्ड्स ने। याद है बच्चों, ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। तो 1985 में मर्ग्यूलिस और शेवर्ड्स ने जो क्लासिफिकेशन दी थी, उस क्लासिफिकेशन में VIRUS को ए सेलुलर कह के आउट कर दिया था और उसे कहा ना ये प्रोकैरियोट है ना ये यूकैरियोट है, ये अभी फाइनलाइज ही नहीं हुआ कि इसको हम रखें कहाँ, क्योंकि ये, ये सेलुलर है। इसकी जो पहली प्रॉपर्टी है वो सबसे पेक्यूलर प्रॉपर्टी है और ये प्रॉपर्टी आपको किसी में नजर नहीं आएगी। जैसे मैं फर्स्ट में लिखता हूं, virus is an acellular parasite. ये बड़ी पेक्यूलर प्रॉपर्टी है जो VIRUS के अलावा किसी और ऑर्गेनिज्म में नजर नहीं आती। ए सेलुलर कोई सेल ही नहीं है, हम इसको सेल मानते ही नहीं, अलग कर दिया। पैरासाइट असल में क्या है, ये लिविंग बॉडी के अंदर तो लिविंग है, लिविंग बॉडी से बाहर आया ये क्रिस्टलाइज है, मतलब नॉन लिविंग स्ट्रक्चर बन जाता है, क्रिस्टलाइज हो जाता है, अपनी एक्टिविटीज को रोक देता है। तो याद रखिएगा, लिविंग में लिविंग, लिविंग से बाहर acellular having no property, मतलब वो बिल्कुल ही अजीब हो गया, इसलिए इसे कहा जाता है it's an acellular parasite. एक और इसकी बड़ी पेक्यूलर प्रॉपर्टी है और वो क्या है कि virus is an ultra filtrable and ultra microscopic. अब इसका मतलब क्या है? अल्ट्रा फिल्ट्रेबल, दुनिया में जितने फिल्टर पेपर्स हैं जिसमें से बैक्टीरिया भी क्रॉस नहीं कर सकता, उसमें से कौन नालायक गुजर जाता है? VIRUS गुजर जाता है। तो VIRUS इतना ज़्यादा छोटा ऑर्गेनिज्म है, इतना माइन्यूट ऑर्गेनिज्म है, उस फिल्टर पेपर को भी ये क्रॉस कर जाता है। Along with this it can only be seen through an electron microscope, यानी इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अलावा आप इसको नहीं देख सकते। Ultra microscopic, only from electron microscope, ठीक है। इसके स्ट्रक्चर की तरफ, यानी इसके साइज की तरफ जाएं तो जो इसका साइज है is about 20 nanometer to 250 nanometer, 10 the power minus nine, इतना छोटा, इतना माइन्यूट ऑर्गेनिज्म है, इतना माइन्यूट इसका साइज है, ठीक है बच्चों। अच्छा, दूसरा इसकी जो शेप है वो मुख्तलिफ हो सकती है, जैसे it may be rod like, that is cylindrical, it may be oval shaped, it may be of golf ball like, it may be polyhedral or may be tadpole like, which is bacteriophage, जो भी हम डिस्कस करते हैं। It may be of tadpole shape. तो ये कुछ इसकी properties हैं जो दूसरे ऑर्गेनिजम्स में देखी नहीं जाती। मेरे ख्याल है यहाँ तक आपको मेरी बात समझ आ गई। तो याद रखना है बच्चों, फर्स्टली किसने पॉइजन कहा था, किसने फर्स्ट टाइम देखा था? एवेनिस्की ने। ओके, उसकी कंफर्मेशन किसने दी? स्टैनली ने 1935 में, जिस जो कि इन्वेंटर है किसका? इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का, ठीक है। इसने फर्स्ट टाइम टीएमवी को क्रिस्टलाइज फॉर्म में देखा। ये इसकी properties हैं, acellular parasite, ultra filtrable, ultra microscopic, size may be 20 to 250 nanometer, rod like, oval shape, golf ball like, and so on so on so on. ठीक है बच्चों, अब हम चलते हैं इसके स्ट्रक्चर की तरफ। इसका नेचर ने इसको स्ट्रक्चर किस तरह का बनाया है, जिस तरह से इसमें सारी पेक्युलैरिटीज हम डिस्कस कर रहे हैं, एग्जैक्टली इसकी जो, इसका जो स्ट्रक्चर है वो भी बड़ा पेक्युलर किस्म का स्ट्रक्चर है। आइए उसे डिस्कस करते हैं। तो बच्चों अब हम बात करते हैं STRUCTURE OF VIRUS की। इसका स्ट्रक्चर किस तरह का होता है, इसका स्ट्रक्चर कैसे काम करता है, वो हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। देखिए, अगर हम इसका स्ट्रक्चर बनाएं तो वो बड़ा एक पेक्यूलर किस्म का है। मैं यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ बात करूँगा बैक्टीरियोफेज की। मैं उसका एक पॉलीहेड्रल एक हेड बनाता हूँ। ये एक रफ मैं स्केच बना रहा हूँ। अच्छा, ये फाइबर्स ऐसे वैसे आप जैसे चाहे बना सकते हैं, लेकिन ये एक सिंपल वे में ताकि आपको बात मेरी समझ आ जाए, ठीक है। ये सारा का सारा जो ऊपर बना हुआ है, ये तमाम का तमाम जो ऊपर की तरफ बना हुआ है, इसको मैं लिखता हूँ A. We are basically discussing bacteriophage virus, okay. तो बैक्टीरियोफेज VIRUS में जो ए मैंने बनाया है, it's a capsid. And what is capsid? A proteinaceous coat that lies outside, that lies outside, मतलब कंप्लीटली आउटसाइड, जो आउटर कोट है, जो बेसिकली पूरी उसकी कवरिंग बना रहा है, वो कवरिंग बेसिकली किसकी बनी हुई है? प्रोटीन की, और उसको हम नाम क्या देते हैं? CAPSID. CAPSID के बाद इंटरनली यहाँ पर मौजूद होता है which may be DNA और इट मे बी आरएनए। यहाँ पे हम लिखते हैं simple, it's a NUCLEIC ACID. अब NUCLEIC ACID बेटा आरएनए भी हो सकता है, NUCLEIC ACID डीएनए भी हो सकता है। अच्छा, यहाँ पे बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात मैं आपसे डिस्कस करूं, मोस्ट ऑफ द जो आरएनए वायरसेस हैं वो अटैक करते हैं on plant normally. Most of the DNA viruses हैं ये अटैक करते हैं ऑन एनिमल्स, नॉर्मली ऐसा होता है। लेकिन आपको इसमें जो इंटरेस्टिंग बात है वो मैं आपको बताऊं, वो सारे वायरसेस, वो सारे वायरसेस जैसे मैंने आपसे कहा आरएनए वायरसेस नॉर्मली प्लांट्स पर अटैक करते हैं, लेकिन अगर किसी वजह से ये प्लांट की जगह एनिमल पर अटैक कर दें, now it become lethal. Hepatitis C virus, corona virus, AIDS virus. अब आप सोचिए कितने डेंजरस हैं, मेरी आप बात समझ रहे हैं? तो अगर ये आरएनए VIRUS एनिमल पर अटैक कर देगा, अब ये लीथल हो जाएगा बिल्कुल रेस्पेक्टिवली। यही सेम केस वाइस वर्सा, अगर डीएनए VIRUS प्लांट पर अटैक कर दे, अब ये डेथ कर कॉज करवा देगा, लीथल हो जाएगा। वैसे वायरसेस पॉइजनस हैं, लेकिन याद रखिएगा नॉर्मली जैसे हम लोगों को अल्लाह ना करे कभी ऐसा होता है कोई थ्रॉट इन्फेक्शन हो गया, फेरेंजाइटिस, इसोफेजाइटिस, टॉन्सिलाइटिस या राइनाइटिस वगैरह जो हो जाता है that is caused by the rhino virus. तो अगर ये वायरसेस हैं तो नॉर्मली क्या होता है कि ये वायरसेस इतना नुकसान नहीं पहुंचाते, ठीक है। नेचर ने इसको एक अजीब एक सिस्टम दिया है कि हमारी बॉडी ये सेल्फ कंट्रोलिंग होते हैं, सेल्फ लिमिटिंग होते हैं, हमारी बॉडी इसको खुद कंट्रोल कर सकती है, ईजीली इसको टैकल किया जा सकता है। लेकिन कुछ ऐसे वायरसेस हैं जिसपे नेचर ने एक्स्ट्रा कवर रख दिया है इस capsid के अलावा भी, उसको हम कहते हैं एनवेलप। अगर एनवेलप किसी VIRUS पर मौजूद है तो वो उतना ही डेंजरस होता जाएगा। जैसे हमने, अगर आप याद करें, बैक्टीरिया डिस्कस किया था, तो अगर इस तरह का कोई स्ट्रक्चर नज़र आए तो वो डेंजरस हो जाता है, ठीक है बच्चों। ये आपने याद रखना है आरएनए और डीएनए वायरसेस। अच्छा, इसमें जो इंटरेस्टिंग बात है वो क्या है, ये जो भी हम capsid डिस्कस कर रहे थे, इस capsid में कुछ प्रोटीनियस यूनिट्स होते हैं, ठीक है, कुछ प्रोटीनियस यूनिट्स होते हैं और उन यूनिट्स को कहते हैं capsomere, the units of capsid, capsomers. और याद रखिएगा ये स्मॉलेस्ट यूनिट्स हैं। Capsomere is the point जिसके थ्रू आप कंफर्मेशन देते हो कि ये VIRUS किस फैमिली से बिलोंग करता है, ये VIRUS कौन से ग्रुप से बिलोंग करता है। याद रखिएगा VIRUS की जो फैमिली या ग्रुप का कंफर्मेशन होगा that is through capsomere, the properties of capsomers, which is a component of capsid. याद रहेगा? That's great. तो इसके बाद हम चलते हैं इस पॉइंट पर जिसको हम कह रहे हैं C, and C is tail fibers. Tail fibers जो हैं बेसिकली ये एडहेरेंस के लिए होते हैं, अटैचमेंट के लिए होते हैं। Attachment, it provide attachment to the host. तो होस्ट के साथ जो अटैचमेंट होती है that is because of these tail fibers. ये टेल फाइबर्स पेनिट्रेट कर जाते हैं, ठीक है, ये इजीली पेनिट्रेट कर जाते हैं, ऑर्गेनिज्म को नुकसान पहुंचाते हैं, ठीक है बच्चों। लास्ट में इसके ऊपर जैसे मैंने आपसे कहा एक एसेसरी कंपोनेंट होता है, इस एसेसरी कंपोनेंट को कहा जाता है एनवेलप। इसको हम कर देते हैं डी। तो याद रखिएगा बच्चों, डी पर जो मौजूद है that is envelope. और याद रखना बेटा, envelope an extra covering that increases the pathogenicity Pathogenicity of virus. ये VIRUS में डिजीज प्रोडक्शन की प्रॉपर्टी को इन्हेंस करता है। तो जितना एनवेलप होगा जिस VIRUS पर, उसको मारना उतना ही मुश्किल होगा, बहुत मुश्किल। मुझे याद है हमारे प्रोफेसर ने एमबीबीएस में ड्यूरिंग लेक्चर एक बड़ी खूबसूरत बात की थी, माइक्रोबायोलॉजी के प्रोफेसर थे। उन्होंने कहा कि बेटा जो Hepatitis सी VIRUS है वो इतना चालाक और इतना ख़तरनाक VIRUS है, मतलब ऐसे समझो कि अंधेरे में काले कमरे में काला कलर हुआ हुआ है, ब्लैक कलर है, बिल्कुल डार्कनेस है, उसमें कोई शख्स ब्लैक कलर की चादर ओढ़ के बैठ जाए कहीं कोने में तो क्या नज़र आएगा? ऑब्वियसली ये एनवेलप इतना डेंजरस होता है कि इसको कैप्चर करना, इसको रिकग्नाइज करना मुश्किल होता है। तो VIRUS आमतौर पे रिकग्नाइज ही नहीं हो पाता। और हमारे यहाँ जिस तरह की एक सिनेरियो चल रहा है कि लोग टेस्ट करवाने से भागते हैं, डरते हैं। अगर कोई डॉक्टर टेस्ट लिख दीजिए आप फला फला टेस्ट करवा लें, तो एक्सेप्ट जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो समझदार हैं, जो इस चीज़ को समझते हैं, जो इसकी सिवियरिटी को समझ सकते हैं, जो समझ सकते हैं कि कितना नुकसान हो सकता है, वो तो ज़रूर करवाते हैं। लेकिन हमारे यहाँ ज़्यादातर जो लोग हैं वो सेल्फ मेड डॉक्टर्स होते हैं, या उन्हें हकीम कह दें आप, तो वो खुद ही फैसले कर रहे होते हैं, नहीं ये ज़रूरी, इसकी ज़रूरत नहीं है, अब इसकी क्या ज़रूरत है, अब ये डॉक्टर साहब ने क्यों लिख दिया, फ़लाँ इसमें भी इनका प्रॉफिट होगा, इसमें भी इनका कमीशन होगा होगा सो what, आप अपनी सेहत का ख्याल रखें। अगर आपको डॉक्टर कोई प्रेफर करता है तो प्लीज़ ज़रूर उसे देखें। बहरहाल बेटा ये तमाम का तमाम स्ट्रक्चर है, ये आपने याद रखना है। इसमें हम इसके दो रीजन्स बनाते हैं। जो अपर रीजन होता है इसको हम कहते हैं हेड पोर्शन, और ये वाला जो रीजन है that is टेल पोर्शन। ठीक है, तो दो इसके रीजन्स हैं, हेड और टेल। हेड के अंदर मौजूद होता है डीएनए। अच्छा, इसमें जो एक, एक प्रॉपर्टी होती है जिसको हम कहते हैं जीनोम। जीनोम जो है बेसिकली ये कहलाता है a set of gene, a set of genes. अच्छा, अ सेट ऑफ जीन्स का मतलब, अ सेट ऑफ जीन्स का मतलब होता है बेटा, इसको आप ऐसे समझें जैसे मेरे एक सेल के अंदर फर्ज करें थर्टी फाइव थाउजेंड जीन्स हैं, it's a genome, a set of gene. तो अब इसमें कम से कम कितनी जीन्स होंगी? फोर। किसी भी VIRUS में जो सबसे छोटा है कम से कम फोर जीन्स, और जो सबसे कॉम्प्लेक्स है उसमें टू हंड्रेड जीन्स। एक ह्यूमन सेल में कितनी होती हैं? थर्टी फाइव थाउजेंड से लेके फोर्टी थाउजेंड। समझ आ रही बेटा बात? ठीक है, so this is all about today's lecture. इसको आप बुक से पढ़िएगा। कोई आपको इसमें और फर्दर कुछ क्वेश्चंस हो, क्वेरीज हो, प्लीज़ आप मुझसे ज़रूर डिस्कस करें। मेरे इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you so much. Next में इंशाल्लाह फिर फर्दर डिस्कशन होगी। अल्लाह हाफ़िज़।